Subscribe करें हमारे YouTube channel धाकड़ किसान को और पास ही आए बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलती रहे।
नमस्कार दोस्तों, किसान भाइयों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel धाकड़ किसान में। तो दोस्तों, जैसे कि आप जो हमारी ये देखिए जो सोयाबीन की फसल है, देखिए बहुत ही अच्छी तरीके से ग्रो हो रही है। और ये देखिए जो हमने इस फसल को बोए हुए तीस से पैंतीस दिन हो गए। तो दोस्तों आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ बहुत ही सस्ता और जोरदार टॉनिक, जिससे आप सोयाबीन में जो फूल होते हैं उनकी वृद्धि कर सकते हैं, जिससे आपकी पैदावार भी अच्छी होगी। और ऐसे ही एक मैं आपको टॉनिक के बारे में बताने वाला हूँ जो आपको इसमें फूल और फल की बढ़वार के लिए बहुत ही लाभदायक है। तो दोस्तों बने रहे पूरे वीडियो में और जानते हैं कि जो वो कौन सा टॉनिक है, वह कौन सा खाद, वह कौन सा स्प्रे है जिसे आप एक स्प्रे से फूलों में की वृद्धि को डबल कर सकते हैं। तो दोस्तों बने रहे पूरे वीडियो में। वीडियो शुरू करने से पहले यदि चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दे और नीचे आए बेल आइकन को प्रेस कर ले, और साथ ही साथ वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को दबाकर लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों के साथ शेयर करें। ये देखिए यहाँ पर जो ये देखिए फ्लावरिंग यहाँ पर स्टार्ट हो चुकी है। मैं आपको बता दूं कि जो इनमें फ्लावरिंग का, सोयाबीन में फ्लावरिंग का टाइम जो होता है, इसमें 25 से 35 दिन के अंदर इसमें फूल दिखने की जो स्टेज है वो 25 से 35 दिन की है। 25 से 35 दिन में इसमें फूल आना शुरू हो जाते हैं किसान भाइयों। तो इसी टाइम पे यही सबसे सही समय है जब आपको इस पर कोई सा भी टॉनिक देना है, स्प्रे करना है, तो इसी समय पे आपको स्प्रे करना होगा, जिससे आपको जो सोयाबीन की पैदावार है वो अच्छी हो सके। और अगर इस समय पे आपने इसमें स्प्रे नहीं किया तो आपकी पैदावार बहुत कम हो जाएगी। और साथ ही साथ आपको ये भी ध्यान रखना है कि इसमें किसी भी प्रकार का कोई कीटनाशक या कोई कोई फंगिसाइड या फिर कोई भी कीटाणु या फिर कोई भी इल्ली वगैरह ना लगी हो, ये सबसे पहले ध्यान रखना है। और इसी के साथ अब अब हम बात कर लेते हैं इसमें जो फूल बढ़ाने के लिए मैं आपको जिस टॉनिक के बारे में बता रहा था, तो दोस्तों वो टॉनिक है जो सबसे पहले इसमें आपको पता होगा एन पी के, जिसमें नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास तीनों अवेलेबल होते हैं। तो दोस्तों आपको पता ही होगा, मैंने एक वीडियो बना रखा है, उसके लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा कि जो ये तीनों चीज़ें होती है वो क्या क्या काम करती है, नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास। तो इसी के साथ मैं आपको बताता हूँ कि जो एन पी के जीरो बावन चौंतीस होता है, जिसमें कि नाइट्रोजन जीरो होता है, फास्फोरस बावन परसेंट होता है और पोटेशियम उसमें चौंतीस परसेंट होता है। तो दोस्तों फास्फोरस और पोटेशियम क्या करता है, इसमें जो फ्लावरिंग होती है उसको बहुत ही ज़्यादा इस स्टेज में जो स्टेज जो होती है सोयाबीन में फ्लावरिंग की, मैंने आपको बताया था जैसा कि 25 से 35 दिन के अंदर इसमें फ्लावरिंग की स्टेज होती है, तो उस स्टेज में आप इसका स्प्रे कर सकते हैं। यानी कि 25 से 35 दिन के बीच में आप एक स्प्रे कर दे इस पर जीरो बावन चौंतीस का, तो इसमें फ्लावरिंग है वो अधिक बढ़ जाएगी। और इसके साथ ही साथ मैं आपको एक और टॉनिक बताता हूँ कि आपको ये भी बताऊंगा कि इसका कितना एम एल पर टंकी का डोज है। इसके साथ एक और डोज है जिसे जुब्रेलिक एसिड बोलते हैं। जी हाँ दोस्तों, इसे भी आप अपने सोयाबीन के ऊपर स्प्रे करेंगे तो इसमें आपको फ्लावरिंग है बहुत ही जल्दी आएगी और आपको यहाँ बावन चौंतीस के मतलब उसके कंपैरिजन में इसका जुब्रेलिक एसिड का जो रिजल्ट है वो बहुत ही फास्ट देखने को मिलेगा और आपके इसमें फ्लावरिंग है बहुत ही जल्दी आएगी, जिससे आपकी पैदावार भी बढ़ेगी। और अगर हम बात करें इसके डोज की कितनी है तो जीरो बावन चौंतीस का आप सत्तर से अस्सी ग्राम पर टंकी के हिसाब से लेके स्प्रे कर सकते हैं। और साथ ही साथ अगर हम जुब्रेलिक एसिड की बात करें तो वो पर एक एक ग्राम की डिब्बी आती है आईबीए की, जो जुब्रेलिक एसिड की होती है, उसे आप एक टंकी में डालकर अच्छी तरीके से स्प्रे कर सकते हैं। और इसी के साथ जो एक और चीज़ आती है इसमें फ्लावरिंग और जो सोयाबीन होता है उसके अच्छे दाने बने, इसी के लिए एक आती है बाज़ार में, आपको कृषि बाज़ार में या फिर कृषि रसायन की दुकान पे आराम से मिल जाएगी। वो भी फ्लावरिंग और जो उसमें सोयाबीन के दाने बनते हैं वो मोटे हो, अच्छे कलर के हो, ताकि अच्छी क्वालिटी होगी तभी आपको मार्केट में इसका भाव मिल पाएगा। तो उसे बोलते हैं पावर जेल, उसका नाम है पावर जेल। आप उसे बाज़ार में ख़रीद सकते हैं, उसे बाज़ार से, और उसे अच्छी तरीके से स्प्रे कर दें। और आगे आने वाली वीडियो में आपको इसी तरह की कुछ नई नई जानकारियाँ देते रहूँगा। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो दबा के लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाई शेयर करें, ताकि आपको भी इस तरह की अच्छी अच्छी जानकारी मिलती रहे। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए राम राम, जय जवान जय किसान।